हेलो अब्रवन वेलकम टू ब्रजीन क्यार एक्स्पेस आए शुरू करते हैं एक महत्पूर्ण वीडियो जिसमें मैं बात करूंगा शिक्षप्रती परिक्षा जो 27 मई को होगी अभी तक था कि 27 मई को सुनिक्षित है शौर नहीं है उर्दू का प्रकरण है और टेड का प्रकरण है लेकिन आज आपको पता चल गया है कि उर्दू विशय को हटा दिया गया है और शिक्षप्रती परिक्षा उसी समय पे 27 मई को जो एडविन कार्ड आपको दिये गये हैं जो सेंडर अलोट के क्या उन्हीं सेंडरों पर होगी और सबसे महत्पूर बात जिस पर बहुत लोग कंफ्यूज हैं हम बहुत सारे दोस्तों का यह कोशन था कि हमें करेंट कितना पढ़ना है तो मैं करेंट की बात करूंगा आपको यह याद दिलाते हुए कि आपको यह न होगे तो पेपर तो वही पुराना है जो उस टाइम पर बना के रखा गया था उन्हींपर ось को करेंबर धारा है तो अब बात आती है कि भई अगर हम 12 मार्च को पेपर दे देते तो या 12 मार्च को पेपर होना सुनिशित था तो कितने महने तक हमें पढ़ना है तो उसके बारे में मैं आपको यहां पर जनकर देने जा रहा हूं सामाने था जो परिक्षा होती जहां पर करेंड अफेर्स को शाम किया जाता है कुछ परिक्षा में लास्ट के 6 महिने, 7 महिने को इंक्लिउड किया जाता है. कुछ परिक्षा में पूरा 1 साल ले जाता है, कभी-कभी 2 साल पर भी लेकिन मैं सज़ेस्ट करूँगा कि आप जनवरी 2017 से लेकर करके फरवरी 2018 का current affairs जरूर आप तियार करें प्रिंट हो चुका होता है तो मेरे सजेशन से आप जनवरी 2017 से ले करके फरवरी 2018 लगबक एक साल एक साल से थुरा सा प्लस है तो एक साल का करेंड अफेर्स आप तयार कर लें इधर लास्ट के जो आपके इधर जनवरी फरवरी 2018 में जो महात्पुर्ण निकल किया है उनको जरूर देख लें और इधर नहीं पढ़ने की जरूरत थी अगर आपने मार्च अप्रेल जो अबी चल रहा था उसका प्रेपेर कर लिया तो वो एक्स्ट्रा आप एक्स्ट्रा स्टडी कर रहे हैं उससे आपका टाइम कील हो रहा है उससे आप अपना करने की जरूरत है कंफ्यूजन जैसी चीज बिल्कुल नहीं होने चीज़ हाँ सबसे बड़ी चीज़ है कि अपने अंदर की पॉस्टिविटी को खत्म मत होने दीजेगा आप यह सोचकर निराश ना हो कि आपकी प्रेशन अभी अधूरी है क्योंकि अगर आप यह सोचने कि दवाओं में आ जाएंगे प्रेशर अब भी हो जाएगा तो फिर जतना भी तक अपने महनत क्या है वो सब बेकार हो जाएगा तो बहुत ही पॉस्टिव रहकर के एकदम जॉली मूड में आप अच्छे से तयारी को फाइनलाइस करें एक्जाम 110 पसंद बहतर होगा यह मे